दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1976 में रिलीज हुई धर्मेंद्र साहब की चरस, साल 1975 में रिलीज हुई Amitabh Bachchan साहब की Deewaar और साल 1974 में रिलीज हुई राजेश खन्ना साहब की Prem Nagar फिल्म के बारे में हम बात करेंगे। इन फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में और साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाला हूं कि इन तीनों फिल्मों में किस फिल्म ने बाजी मारी थी और कौन सी फिल्म रही थी आगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फिल्म Prem Nagar की। तो 24 मई 1974 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। राजेश खन्ना, हेमा मालिनी और प्रेम चोपड़ा इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था के एस प्रकाश राव ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को डी रामानायडू ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को एस डी बर्मन ने और तकरीबन एक करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर दो करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े चार करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा, म्यूजिकल, रोमांस से भरपूर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें Deewaar की तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 24 जनवरी 1975 में। Amitabh Bachchan, नीतू सिंह, शशि कपूर और निरूपा रॉय इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था यश चोपड़ा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को गुलशन रॉय ने। म्यूजिक दिया था इस फिल्म को आर डी बर्मन ने और तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े सात करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई थी। अब अगर बात करें 1976 में रिलीज हुई फिल्म चरस की तो इस फिल्म में हमें नजर आए थे Dharmendra, हेमा मालिनी, अमजद खान और अजीत। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था रामानंद सागर ने और म्यूजिक दिया था इस फिल्म को लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। डेढ़ करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर दो करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में साढ़े पांच करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। तो दोस्तों अगर बात की जाए बाजी की तो यहां पर Amitabh Bachchan साहब की साल 1975 में रिलीज हुई Deewaar, चरस और Prem Nagar इन दोनों फिल्मों से आगे रही। हर मामले में ये फिल्म आगे थी। इस फिल्म की कहानी और इस फिल्म के गाने, हर एक चीज़ इस फिल्म में बेस्ट थी। Amitabh Bachchan की परफॉर्मेंस का तो क्या ही कहना था। ये समझ लीजिए आप कि Deewaar फिल्म से Amitabh Bachchan साहब और भी ज़्यादा दर्शकों की नज़रों में आ गए थे कि हाँ अगर एक्टर है तो Amitabh Bachchan. तो दोस्तों अब अगर बात की जाए बाजी की तो यहाँ पर बाजी मारी थी Amitabh Bachchan साहब की Deewaar ने। लेकिन आपको इन तीनों फिल्मों में कौन सी फिल्म है सबसे ज़्यादा पसंद, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।